नमस्कार, आप देख रहे हैं INDIAN PRIME NEWS और मैं आपके साथ विजय यादव। तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
मामला थाना सचेंडी के अंतर्गत किसान नगर में अवैध रूप से बिना नक्शे, बिना मानक, बिना लाइसेंस एवं किराए पर बना अस्पताल दिव्यांशु हॉस्पिटल का है, जहां पर बीती रात जुगराजपुर के अंतर्गत रुद्रपुर गांव से आई एक मुस्लिम महिला की डिलीवरी होनी थी, लेकिन हॉस्पिटल के नौसिखिए लड़के तीन हजार कमाने वाले कंपाउंडर जो कि हॉस्पिटल में डॉक्टर का रोल निभा रहे हैं, उनके गलत इंजेक्शन, गलत दवाइयों से जच्चा बच्चा दोनों की मौके पर मृत्यु हो गई। मौत की सूचना मिलते ही ग्रामीणों ने हॉस्पिटल को चारों ओर से घेर लिया एवं पुलिस प्रशासन दल बल के साथ मौजूद हो गया। काफी देर तक गर्मा गर्मी बनी रही। वहीं आसपास के लोगों का कहना है कि यहां आए दिन लाशों का ढेर बिछता है, दवा के नाम पर जहर को बेचा जाता है और एक ही सुई से गर्म पानी की मदद से कई लोगों को इंजेक्शन लगाया जाता है। दिव्यांशु हॉस्पिटल में कौन निभाता है मुन्ना भाई और वजीर का रोल? जी हाँ, आपको बता दें, दिव्यांशु हॉस्पिटल में भौतिक के प्रधानपति शत्रुघ्न सिंह चौहान, जिनकी बहू गुड़िया चौहान है, जो कि हॉस्पिटल में वजीर का रोल निभाती है, अपने ही संरक्षण में पूरा हॉस्पिटल चलाती है। रायपुर का रहने वाला वारिश नाम का लड़का जो कि बहुत कम उम्र का है, वह दिव्यांशु हॉस्पिटल में मुन्ना भाई का रोल निभाता है। किसी भी मरीज को आने पर वह इंजेक्शन और एक्सपायरी दवाइयों को मरीज को धड़ल्ले से दे देता है। दिव्यांशु हॉस्पिटल में तैनात कम उम्र का मैनेजर धीरेन्द्र सिंह जो कि सर्किट का रोल निभाता है। धीरेन्द्र सिंह दिव्यांशु हॉस्पिटल सर्किट उर्फ बेताज बादशाह माना जाता है। वह भौतिक के प्रधान शत्रुघ्न सिंह चौहान एवं प्रधान की बहू गुड़िया चौहान जो कि हॉस्पिटल की दबंग संचालिका है, हॉस्पिटल का सारा कार्यभार धीरेन्द्र सिंह ही देखता है। राजनीतिक पार्टियों को यहां तक कि सेटिंग वेटिंग का खेल करके ऊपर से नीचे तक सबको मैनेज करता है। खबर सूत्रों से यह भी जानकारी है कि जिस महिला की एवं उसके बच्चे की मृत्यु दिव्यांशु हॉस्पिटल में सुबह हुई थी, उसका भी समझौता तीन से चार लाख में भौतिक के प्रधान के द्वारा करवाया गया।
अस्पताल अस्पताल वालों ने तीन लाख दे दिया।
हाँ, उनको कंप्रोमाइज़ हो गया है। अब ये कहीं वहाँ पे चील फाड़ करो, ये कर लो। हाँ, और लड़की वालों को कुछ पता ही नहीं क्या कर रहे हैं। और ले गए थे पोस्टमार्टम के लिए।
लड़कों वालों को जो तीन लाख मिला है तो उनके घर वाले गए थे कि सही हो गया?
हाँ नहीं, हम लोग जब आए नहीं थे तो इनको रात ही में सब हो गया है।
हम्म। पैसा मिल गया इन लोग को, लड़के वालों को।
अब पैसा मिला है या नहीं मिला है वो लोग कुछ अपनी मर्जी से कुछ बताए नहीं। जब हमको फ़ोन किया कहा कि हमारी मिट्टी भाई कहीं ना जाए, चीर फाड़ ना हो, तब ये मैटर जाने मिला कि वो तीन तीन लाख रुपए में अस्पताल की तरफ से वो हो गया है।
तो पोस्टमार्टम करवाने के लिए किसने बोला?
हा?
पोस्टमार्टम करवाने किसने बोला?
और पुलिस जबरदस्ती कर दे के पुलिस केस हो गया है, इसलिए पोस्टमार्टम के लिए जाएगा।
हाँ सही है, पोस्टमार्टम करो, खुलेगा पूरा राज क्या क्या नहीं है।
तभी तो भोसड़ी का भाग गया वो।
दिव्यांशु हॉस्पिटल बंद है, खुला अभी?
जैसे इंजेक्शन लगाया वैसे भाग गया और तुरंत लड़की चली गई,
हम्म।
और क्या तो उसके बाद हॉस्पिटल में वो क्या हुआ, बंद कर भाग गया वो?
तुरंत भाग गए। वो गाड़ी में बैठा और कुछ लोग वो पीछे से निकल गए।
और हॉस्पिटल में जो है मतलब कि क्या कहते हैं कि आप अभी वो आपकी बेटी है वो वो अकेली थी और कोई भर्ती नहीं था वहाँ पे?
हाँ
नहीं, और
और
और ये मीटर अभी मालूम नहीं हमको पूरा, वो अभी हम हॉस्पिटल में देखे भी नहीं इनकी तरह।
सुई लगाते ही खत्म हो गई है।
हम्म।
हाँ।
अस्पताल वालों की लापरवाही है।
और का उन्हीं की
अस्पताल वाले को टांगो इसमें क्या करो तो वो सीधे कहते सी एम ओ को होंगे सीधे, फिर क्या जिम कौन जिम्मेदार है?
अभी वो ये उसका बाप जो था बम्बई में था, हमारा भाई है,
हाँ वो तो मालूम पड़ा अभी आए है फ्लाइट से।
अभी बम्बई से आया है वो।
INDIAN PRIME NEWS के लिए कानपुर से संवाददाता मुकेश कुमार की खास रिपोर्ट।